Hey friends, my name is Ankit Verma और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं C++ का program जिसका नाम है reverse number. हमें एक नंबर दिया होगा जिसको हमें reverse करना है। सपोज करते हैं, मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, हमारे पास एक नंबर है जो कि है वन टू थ्री। अब इसका reverse क्या होगा? इसका reverse होगा थ्री टू वन। लेकिन इसको निकालने के लिए हम क्या लॉजिक अप्लाई करने वाले हैं? तो सबसे पहले एक बात को समझते हैं। अगर हमें कोई नंबर दिया हुआ है वन टू थ्री, इस नंबर को मैं टेन से डिवाइड कर दूं, तो अगर टेन से डिवाइड करता हूं तो टेन ट्वेल्व ज़ा that is one twenty, तो होगा क्या, थ्री रिमाइंडर आ गया। तो आप ये देख सकते हो कि जो आखिरी का डिजिट है वो हमें मिल गया और हमें पता है कि इसको हमें फर्स्ट डिजिट बनाना है। अब क्या करना है, इसके बाद जो हमारे पास ऊपर आया है इसको हम ले लेंगे। अब दोबारा से इस ट्वेल्व को फिर से हम डिवाइड करेंगे टेन के साथ, तो टेन वन ज़ा टेन। अब क्या मिल गया, टू। ये देखो सेकंड वाला हमें मिल गया, यानी कि हम नंबर को reverse कर सकते हैं। और इसके बाद जो भी बचा इसको हम दोबारा से पिक करेंगे और फिर से हम इसको टेन से डिवाइड कर देंगे, तो क्या आएगा, टेन ज़ीरो ज़ीरो, और हमें क्या मिल गया, वन मिल गया। तो हम देख सकते हैं कि अगर हम नंबर को टेन से डिवाइड करते जाएं तो वन बाय वन हमें वो चीज़ें मिलती चली जाएंगी और जैसे ही जीरो आ जाएगा तो हम यहाँ पे इसको स्टॉप कर सकते हैं। यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन इसके बाद ये जो रिमाइंडर आए हैं हम इसको आपस में कंबाइन कैसे करेंगे? मुझे थ्री को टू के साथ जोड़ना है, टू को वन के साथ जोड़ना है। तो यहाँ पे जो थ्री है मैं इसको टेन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो कैसे लिखूंगा, three into ten, three into ten करते ये क्या बन जाएगा, थर्टी, और इसमें इस रिमाइंडर को ऐड कर दूं यानी कि प्लस टू, तो थर्टी प्लस टू कितना हो जाएगा, that will be thirty two. तो हमें थर्टी टू मिल गया, मतलब हमने इन दोनों को जोड़ दिया। ऐसे ही अब इस थर्टी टू को अगर मुझे वन के साथ जोड़ना है तो मैं क्या करूंगा, इस थर्टी टू को पिक कर लूंगा, फिर से इसको टेन से मल्टीप्लाई करूंगा और यहाँ पे इस वन को ऐड करवा दूंगा, तो क्या हो जाएगा ये थ्री ट्वेंटी प्लस वन, तो कितना आ गया, ये हमारा हो गया थ्री ट्वेंटी वन। तो आप देख सकते हो इस नंबर को पहले हमने ब्रेक किया रिमाइंडर्स में और इन रिमाइंडर को आपस में टेन से मल्टीप्लाई करवा के ऐड करवा दिया, तो हमें वही नंबर जो चाहिए था वो हमें मिल गया। तो एग्जैक्ट नंबर हमारा reverse हो गया। तो ये हमारा लॉजिक है। इस लॉजिक को हम program के थ्रू अब बनाएंगे।
Program बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले हमें क्या करना है, इंट मेन से स्टार्ट करना है। मेन हमारा ड्राइविंग फंक्शन जिससे सारा प्रोग्राम स्टार्ट होता है। हमने यहाँ पे इंट लिया है तो हमें रिटर्न भी यूज़ करना पड़ेगा। इंटीजर हम कुछ रिटर्न कर रहे हैं तो यहाँ पे हमने ज़ीरो ले लिया। हमें यूज़र से एक नंबर डिमांड करना है। जो ये वन टू थ्री नंबर है ये यूज़र से हमें मांगना है, तो हम कैसे लिखेंगे, सी आउट। सी आउट किस लिए यूज़ होता है, यूज़र स्क्रीन पे प्रिंट कराने के लिए। जैसे हमारा C Programming में प्रिंट एफ होता है वैसे ही C++ में सी आउट होता है। तो यहाँ पे हम यूज़र को एक मैसेज देने वाले हैं। हम यहाँ पे लिखेंगे एंटर नंबर। तो हमें यूज़र से एक नंबर लेना है। अब नंबर लेने के लिए हमें कोई वेरिएबल भी चाहिए, बट उससे पहले जो सी आउट फंक्शन है इसकी एक हेडर फाइल होती है जो हमें यहाँ पे ऐड करनी होगी। तो हम यहाँ लिखेंगे हैश इंक्लूड, जिसका मतलब है हमें इंक्लूड करना है क्या, हेडर फाइल आईओ स्ट्रीम। अब यहाँ पे डॉट एच नहीं लगा रहे हैं हम क्योंकि ये टर्बो सी नहीं है। और सी आउट के लिए हम यहाँ पे लगाएंगे यूजिंग नेम स्पेस एस टी डी। अगर आप टर्बो सी की कोडिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे नेम स्पेस लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, बट VS Code में हमें इसको लगाना पड़ेगा। अब इस नंबर को हमें स्टोर करवाना है तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले एक वेरिएबल ले लेंगे यहाँ पे इंटीजर टाइप का, तो इन डेटा टाइप है हमारा। हमने एन ले लिया, एन वेरिएबल है। तो इससे क्या होगा, मेमोरी में एक वेरिएबल आ जाएगा, तो एक ब्लॉक रिजर्व हो जाएगा प्राइमरी मेमोरी के अंदर जिसका नाम होगा एन, और इसकी कोई भी एड्रेस हो सकता है, मैं एज्यूम कर रहा हूं इसका एड्रेस है 301। अब इस नंबर को हमें यूजर से इनपुट लेना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे सी इन। जैसे C Programming के अंदर हमारा होता है स्कैनएफ, वैसे ही C++ में होता है हमारा सी इन। तो मैं यहाँ पे इनपुट ले रहा हूँ, तो इनपुट जाएगी किसमें, वेरिएबल एन के अंदर। अब यूजर कोई भी नंबर इसमें एंटर कर सकता है। अब हमें करना क्या है, जब तक वो नंबर ज़ीरो ना बन जाए तब तक हमें उसको टेन से डिवाइड करवाना है। तो हम यहाँ पे एक लूप लगा देते हैं कि वाइल, मतलब जब तक मेरा नंबर जो है, यानी कि वाइल नंबर ग्रेटर देन ज़ीरो, मतलब मेरा नंबर जब तक ज़ीरो से बड़ा है तब तक ये पार्ट रन होगा। हमें करना क्या है यहाँ पे, सबसे पहले हमें यहाँ पे नंबर को डिवाइड करवाना है। तो एक तो हमें यहाँ पे डिवाइड करवाना है और एक हमें रिमाइंडर निकालना है। तो सबसे पहले हम रिमाइंडर निकाल लेते हैं। तो रिमाइंडर के लिए मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ यहाँ पे आर, आर फॉर रिमाइंडर। तो मेमोरी में एक और ब्लॉक रिजर्व हो जाएगा जिसका नाम होगा आर, और इसका एड्रेस क्या होगा, कोई भी हो सकता है, फोर जीरो मैंने रिज्यूम कर लिया। हम रिमाइंडर कैसे निकालते हैं, रिमाइंडर इज इक्वल टू जो भी नंबर है हमारा एन में होगा वो, उसको हम मॉड करवा देंगे टेन के साथ, यानी कि नंबर को मैंने टेन से डिवाइड करवाया और उसका जो भी रिमाइंडर आया उसको आर में स्टोर करवा दिया। तो ये हमारा फर्स्ट टास्क हो गया। अब सेकंड टास्क है, जो भी रिमाइंडर आ रहा है उसको हम टेन से मल्टीप्लाई करवा के उसके अंदर रिमाइंडर को ऐड करा रहे हैं।
तो मैं यहाँ पे एक और वेरिएबल ले लेता हूँ जिसका नाम मैं रख देता हूँ reverse. तो reverse मतलब नंबर को मैं reverse करवा रहा हूँ और अभी मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि राइट नाउ मेरा reverse अभी जीरो है फर्स्ट टाइम। तो एक मेमोरी का ब्लॉक और रिजर्व हो जाएगा जिसका नाम है हमारा reverse, और reverse का कोई भी एड्रेस हो सकता है, मैं एज्यूम कर रहा हूँ 501। अब हम reverse में क्या करेंगे, reverse इज इक्वल टू जो reverse की पुरानी वैल्यू है, अभी तो हमारी जीरो है, तो हम क्या करेंगे reverse इंटू टेन प्लस में जो भी हमारा रिमाइंडर आया। देखो सपोज करते हैं हमारा कोई भी अभी reverse है वो हमें निकालना है, तो देखो सबसे पहले हमने जीरो क्यों लिया, क्योंकि फर्स्ट टाइम ये हमारा जीरो हो जाएगा और उसमें हमें रिमाइंडर को ऐड करना है, तो हमारा भी थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम जब हम जाएंगे तो थ्री इंटू टेन होगा और नेक्स्ट रिमाइंडर उसमें ऐड हो जाएगा। अब जैसे ये दोनों टास्क कंप्लीट हो गए, हम क्या करेंगे, नंबर को हम डिवाइड कर देंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे number is equal to number divide by ten. तो ये हमारा एक फॉर्मेट तैयार हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें सिंपली नंबर को डिस्प्ले करा देना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सी आउट और नेक्स्ट लाइन के लिए हम लिखते हैं स्लैश एन और हम, हम यहाँ लिखेंगे reverse कि नंबर का reverse क्या है, और यहाँ पे हम उसको डिस्प्ले करा देंगे सिंपली। वो हमने कहाँ स्टोर कराया है, आर ई वी के अंदर। तो ये हमारा प्रोग्राम बन गया नंबर को reverse करने का। इसको समझने के लिए सबसे पहले हम इस प्रोग्राम को रन करते हैं। तो मैं यहाँ पे जा रहा हूँ, इसको रन कोड में करूंगा। अब हम देख सकते हैं कि हमसे एक ये नंबर डिमांड कर रहा है, एंटर नंबर। तो जैसे ये प्रोग्राम रन किया, ये यहाँ पे नंबर मांग रहा है। मैं सिंप्लिसिटी के लिए वही नंबर दे रहा हूँ जो मैंने पहले दिया था, वन टू थ्री। तो मैंने वन टू थ्री एंटर किया और यहाँ पे एंटर जैसे ही प्रेस किया, आप देख सकते हो थ्री टू वन आ गया। अब इस प्रोग्राम को समझते हैं कि ये वर्क कैसे कर रहा है। सबसे पहले हम एक बात जानते हैं कि कोई भी प्रोग्राम है वो मेन से शुरू होता है, उसके बाद एन आर reverse ये ऑलरेडी डिक्लेयर हो चुके हैं और यहाँ पे reverse की वैल्यू हमने अभी क्या एज्यूम कर ली, जीरो। इसके बाद क्या होगा, सी आउट यानी कि यूजर की स्क्रीन प्रिंट कराना है एंटर नंबर। तो यूजर की स्क्रीन पे आ गया कि आप कोई भी नंबर एंटर करिए। यूजर ने बोल दिया ठीक है मैं एंटर करता हूँ वन टू थ्री। तो यहाँ पे नंबर जो है वो एंटर हो गया वेरिएबल एन के अंदर। सी ने उस इनपुट को ले लिया और एन में स्टोर करा दिया, तो नंबर हमारा बन गया वन टू थ्री। अब हमें देखना है कि क्या नंबर ग्रेटर देन जीरो है, वन टू थ्री जीरो से तो बड़ा है, तो अंदर जाएगा। अब रिमाइंडर के अंदर हमें यहाँ पे रिमाइंडर निकालना है एन मॉड टेन। हम एक बात तो जानते हैं कि अगर मैं जो मेरा नंबर है वन टू थ्री उसको टेन से डिवाइड कर दूं तो क्या रिमाइंडर आने वाला है, ट्वेल्व से डिवाइड हो जाएगा सीधा सीधा, तो वन ट्वेंटी और रिमाइंडर आ गया थ्री। तो ये थ्री रिमाइंडर हमारा कहाँ स्टोर हो रहा है, आर के अंदर। तो आर की वैल्यू हो गई हमारी थ्री।
उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, reverse is equal to reverse into ten. देखो reverse की वैल्यू है जीरो, तो अगर मैं इसको लिखता हूँ जीरो इंटू टेन, तो जीरो इंटू टेन तो जीरो हो जाएगा, प्लस में रिमाइंडर यानी कि थ्री, तो जीरो प्लस थ्री हमारा कितना हो गया, थ्री ही हो गया। तो अभी हमारा जो number reverse है उसकी वैल्यू क्या अपडेट हो जाएगी, थ्री। इसके बाद फर्स्ट पास के बाद हमने क्या किया, नंबर को टेन से डिवाइड कर दिया। तो जैसे ही मैंने नंबर को टेन से डिवाइड किया तो क्या बचेगा, ट्वेल्व बच जाएगा। तो यानी कि इस नंबर को हम अब ट्वेल्व ले लेंगे। आप सोच सकते हो कि ये ट्वेल्व पॉइंट थ्री होगा, बट क्योंकि हमने इंटीजर ले रखा है तो ये यहाँ पे ट्वेल्व ही लेगा, पॉइंट की वैल्यू को इग्नोर कर देगा। ये तो वाइल लूप का फर्स्ट पास था, इसके बाद ये दोबारा जाएगा because while loop तो इनफाइनाइट लूप है, ये चलता रहेगा। अब फिर से चेक करेगा कि क्या नंबर ग्रेटर देन जीरो है, आप देख लो ट्वेल्व जीरो से बड़ा है। अब इसके बाद नंबर मॉड टेन, दोबारा से इस ट्वेल्व का फिर से मॉड होगा, तो ट्वेल्व को अगर हम टेन से डिवाइड करते हैं तो क्या आएगा, टेन वन ज़ा टेन, और रिमाइंडर कितना आ गया, टू। तो ये टू कहाँ चला जाएगा, आर के अंदर, तो आर की वैल्यू अब क्या अपडेट हो जाएगी, टू। उसके बाद reverse is equal to reverse into ten, देखो reverse की पुरानी वैल्यू है थ्री, तो अब क्या होगा, थ्री इंटू टेन प्लस में जो रिमाइंडर हमारा आया, रिमाइंडर कितना है, टू, तो कितना हो गया, थर्टी प्लस टू कितना हो गया, थर्टी टू। तो थर्टी टू हमारा reverse के अंदर आ जाएगा, तो हमारी reverse की नई वैल्यू क्या हो गई, थर्टी टू। आप देख रहे हो धीरे धीरे हमारा नंबर उसी फॉर्मेट में आ रहा है जैसा हम चाहते हैं। उसके बाद हम नंबर को टेन से डिवाइड कर लेंगे, तो टेन से डिवाइड करेंगे तो नंबर में क्या बचेगा, वन। तो अब हमारा एन में वन बच गया। अब वाइल लूप फिर से वापस जाएगा और दोबारा से वो चेक करेगा। वाइल लूप तो इनफाइनाइट लूप है, जब तक कंडीशन ट्रू है वो चलता रहेगा। क्या नंबर जीरो से बड़ा है? यस, वन जीरो से बड़ा है। फिर से क्या होगा, हम नंबर को टेन से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर निकालेंगे, तो वन ले लेंगे। वन को जैसे ही हम डिवाइड करेंगे टेन से तो टेन जीरो जीरो और बचा क्या, वन, तो रिमाइंडर हमारा वन बच गया। तो यहाँ पे हमारा रिमाइंडर में क्या आ जाएगा, वन। उसके बाद reverse is equal reverse into ten, देखो reverse की वैल्यू है थर्टी टू, तो थर्टी टू इंटू टेन प्लस, अब आर ले लिया, आर में क्या है, रिमाइंडर वन, तो क्या हो गया ये थ्री ट्वेंटी प्लस वन, और क्या हो गई इसकी वैल्यू, दैट इज थ्री ट्वेंटी वन। तो थ्री ट्वेंटी वन वाले वैल्यू हो गई, तो reverse की नई वैल्यू क्या हो गई, थ्री ट्वेंटी वन। अब नंबर को टेन से डिवाइड कर दिया तो क्या बचेगा, इसके बाद हमारा बच जाता है जीरो, तो अब नंबर की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो।
वाइल लूप हमारा फिर से वापस जाएगा और चेक करेगा कंडीशन को कि क्या नंबर ज़ीरो से बड़ा है, बट आप देख सकते हो कि नंबर हमारा अब ज़ीरो हो चुका है। तो जैसे ही ये कंडीशन फॉल्स होगी ये यहाँ से बाहर निकलेगा और नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। सी आउट मतलब कंसोल आउटपुट, यानी कि यूजर की स्क्रीन पे डिस्प्ले कराओ नेक्स्ट लाइन में। तो नेक्स्ट लाइन में आप देख सकते हो क्या आ रहा है, reverse. तो reverse लिखा हुआ आ जाएगा और हम क्या प्रिंट कराएंगे, आर ई वी, और आर ई वी की वैल्यू क्या है, 321। तो आप देख सकते हो कि हमारा नंबर यहाँ पे reverse हो गया। तो हमने यहाँ पे सिंपल सा लॉजिक लगाया है, 10 से डिवाइड करते जाएंगे और रिमाइंडर को 10 से मल्टीप्लाई करके ऐड करते जाएंगे। तो आज हमने एक प्रोग्राम डिस्कस किया जिसमें हमने नंबर को reverse किया VS Code में। तो ये C++ का प्रोग्राम है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.